नमस्ते एवरीबॉडी एंड welcome back. आज के वीडियो में हम जानेंगे seven amazing facts about Bollywood movies, क्योंकि फिल्म्स हर जनरेशन में अपना एक क्रेज रखती है, राइट? क्योंकि ज्यादातर फिल्म्स हमारी फैंटेसीज और सपनों से मिलती जुलती होती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि फिल्मों के अंदर हीरो एकदम पतले इंसान से अचानक बॉडी बिल्डर कैसे बन जाता है? और तो और फिल्मों में बहुत सारे हीरोज के सिक्स पैक एब्स दिखाए जाते हैं और असल जिंदगी में देखा जाए तो उनके फिटनेस मूवीज में जो शॉट दिखाया है उससे बिल्कुल नहीं मिलती। और तो और फिल्मों में अक्सर रियल लाइफ क्लिप्स के अंदर कैसे हीरो का चेहरा लगा दिया जाता है, कैसे लोगों को बुद्धू बनाकर किसिंग सीन्स को शूट किया जाता है। और तो और क्या आपको पता है कि कार इंसिडेंट वाले सीन को कैसे बनाया जाता है या शूट किया जाता है? जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिए and without further ado let's get started. Fact number one, fake body. आपने ऑलमोस्ट सभी मूवीज में हीरो की अच्छी बॉडी और सिक्स पैक्स एब्स देखे होंगे, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर एक पल में हीरो की बॉडी किसी मोटे आदमी से हेल्दी बॉडी में कैसे बदल जाती है? ये असल में दिखने वाले अनफिट हीरो अचानक से मूवी के अंदर सिक्स पैक एब्स और मसल्स कैसे बना लेते हैं? बल्कि अगर आप रियल लाइफ का एग्जाम्पल भी लेना चाहो तो भी जिम जाने के लगभग चार से पांच महीने बाद ही इंसान की बॉडी में चेंजेस होना शुरू होते हैं। तो ऐसे में आपके मन में भी यही सवाल जरूर आता होगा कि आखिर ये हीरो अपनी हर पिक्चर के रोल के हिसाब से अपनी बॉडी को कैसे बना लेते हैं। आज हम आपको इन अलग-अलग बॉडीज के पीछे के सीक्रेट के बारे में बताने वाले हैं। वैसे सिक्स पैक एब्स वाले ट्रेंड की शुरुआत असल में सलमान खान ने की थी, जिन्हें हमेशा ही अच्छी बॉडी और मसल्स में देखा गया है। दरअसल मूवीज में हीरो के सिक्स पैक एब्स दिखाने के लिए वीएफएक्स का इस्तेमाल किया जाता है। वीएफएक्स का मतलब है विजुअल इफेक्ट्स, जिसमें कंप्यूटर और कुछ सॉफ्टवेयर की मदद से हीरोज को सिक्स पैक एब्स और अपनी पसंद की बॉडी एडिट करके लगा दी जाती है। इसके अलावा वीएफएक्स के साथ साथ आर्टिफिशियल बॉडी का भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी अक्सर फिल्मों में हीरो को इस तरह की कॉस्ट्यूम पहनाई जाती है जो देखने में बिल्कुल असली बॉडी की तरह लगती है, और ये इस तरह कॉस्ट्यूम सिलिकॉन से बनी हुई होती है जो बिल्कुल ही असली लगती है। आप भी इस तरह का आर्टिफिशियल मसल सूट अमेज़न से खरीद सकते हो। Fact number two, face and age swapping. आपने बहुत सारी ऐसी पिक्चर्स देखी होंगी जो रियल लाइफ के इंसिडेंट्स के ऊपर बेस्ड होती है, जिसके अंदर हीरो उस कहानी के इंसान को रिप्रेजेंट करता है। वैसे ये रियल लाइफ इंसिडेंट सालों पहले का होता है, तो आप भी अक्सर सोचते होंगे कि आखिर इस जगह पर एक्चुअल में शूटिंग कैसे की गई होगी, या फिर वाकई में फिल्म का हीरो उस वक्त उस पर्टिकुलर जगह पर कैसे मौजूद था। हम आपको पहले ही ऐसी किसी मूवी का नाम बताते हैं, जैसे M S Dhoni the untold story. आपने एम एस धोनी जरूर देखी होगी। एम एस धोनी फिल्म में सुशांत सिंह राजपूत ने हीरो यानी महेंद्र सिंह धोनी का रोल निभाया था। एम एस धोनी फिल्म के अंदर ऐसे बहुत से सीन दिखाए गए थे जहां पर सब कुछ रियल था, जैसे मैच के बीच का सीन, ऑडियंस, साथ खेलने वाले प्लेयर्स, ऑपोजिट टीम एटसेट्रा। बस धोनी के जगह पे सुशांत सिंह राजपूत को रिप्लेस किया था। तो क्या आपको भी लगता है कि फिल्म के डायरेक्टर ने फिर से उन सभी लोगों को इकट्ठा किया होगा ताकि वो सीन्स को शूट किया जा सके? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दरअसल इस तरह के सीन्स को शूट करने के लिए वीएफएक्स का इस्तेमाल किया जाता है। मूवी को रियल जैसा दिखाने के लिए असली मैच की कुछ क्लिप्स को वीएफएक्स की मदद से एडिट करके सुशांत सिंह राजपूत के चेहरे को धोनी की जगह लगाया गया था और उन एडिटेड हुई क्लिप्स को film में डाला गया था। अब आपको शायद समझ आ ही गया होगा कि रियल लाइफ पर बेस्ड फिल्म्स कैसे बनती है। Fact number three, kissing scenes. अब मुझे पता है कि आप ये वाले पॉइंट के लिए बहुत इंटरेस्टेड हो, क्योंकि मूवीज में बहुत से इंटीमेट और किसिंग सीन्स को दिखाया जाता है, जो एक मूवी में केमिस्ट्री को दिखाने के लिए काफी जरूरी भी होता है। लेकिन आपके मन में यह सवाल जरूर आता होगा कि क्या सच में हीरो और हीरोइन एक दूसरे को किस करते हैं? तो इस सवाल का जवाब हाँ और ना दोनों है। दरअसल बहुत से हीरो और हीरोइन ऐसे हैं जो कैमरा पर असल में किस करते हैं। वहीं कुछ हीरो और हीरोइन ऐसे भी हैं जिनकी नो किसिंग पॉलिसी होती है, यानी वो कितने भी पैसे लेकर किसिंग सीन के लिए तैयार नहीं होते। नो किसिंग पॉलिसी में सलमान खान का नाम शामिल है। अब आपको इन किसिंग सीन्स के पीछे का राज बताते हैं। असल में जो हीरो या हीरोइन इस तरह के सीन्स के लिए तैयार नहीं होते हैं, उनके साथ किसिंग सीन को शूट करने के लिए अलग तरीका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे शूटिंग करते वक्त हीरो या हीरोइन को किसी हरी कलर की गोल सी दिखने वाली चीज को किस करने के लिए कहा जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि काजल अग्रवाल किसी हरी सी बड़ी बॉल को किस कर रही है। वहीं दूसरी तरफ सामने वाला हीरो या हीरोइन को भी किसी शीशे को किस करने के लिए कहा जाता है। जैसे अभी इस वीडियो में सूर्या एक शीशे पर किस कर रहे हैं, जिसमें बाद में विजुअल इफेक्ट्स की मदद से इन दोनों अलग-अलग सीन्स को एक साथ जोड़ दिया जाता है, जिसके बाद देखने में ऐसा लगता है कि ये बिल्कुल रियल शूटिंग है। Fact number four, fight with creatures. Action movies को हर जगह बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है और जब इंसान और किसी बड़े जानवर या फिर किसी बड़े से क्रीचर के साथ हो तो उसकी बात ही अलग होती है। आपको क्या लगता है इस तरह के पिक्चर्स में क्या हीरो वाकई में जानवरों से लड़ता है, या फिर आपके मन में भी ऐसा सवाल आता होगा कि आखिर इस तरह के जानवरों को लाया कहां से जाता होगा? जैसे मैं आपको बहुत ही मशहूर film की मशहूर लड़ाई के एग्जाम्पल देता हूं। बाहुबली film में भल्लाल देव एक बड़े से बुल यानी सांड से लड़ते हैं। आपको क्या लगता है क्या वाकई में किसी ने इतने बड़े सांड से लड़ाई की होगी, या फिर इतना बड़ा सांड होता भी है या नहीं? असल में बड़े जानवर तो होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि जंगली जानवर असल में पालतू जानवरों से ज्यादा बड़े और खतरनाक होते हैं। लेकिन ये ऑब्वियस है कि कोई इंसान इस तरह के जानवर से नहीं लड़ सकता। बाहुबली मूवी में इस फुल फाइट सीन को शूट करने के लिए वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया था। जैसे इस सीन में भल्लाल देव जिस सांड से लड़ रहे हैं वो सिर्फ विजुअल इफेक्ट्स है। भल्लाल देव ने पहले स्क्रिप्ट के हिसाब से लड़ने वाले एक्शंस किए, जिसके बाद वीएफएक्स की मदद से वीडियो में सांड को जोड़ दिया गया। वहीं इनमें एक सीन ऐसा भी है जहां पर भल्लाल देव सांड के सर पे अटैक करते हैं। उस सीन में भल्लाल देव ने लकड़ियों से बने हुए सांड के एक स्ट्रक्चर पर अटैक किया था। Fact number five, flying scenes. बहुत सी सुपर हीरोज या फैंटेसी मूवी होती है जिसके अंदर हीरो और हीरोइन के उड़ने वाले सीन्स होते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ये लोग कैसे उड़ने लग जाते हैं, या ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी है जिसके मदद से कोई भी उड़ने लग जाएगा? जैसे बाहुबली film में तमन्ना को आप इस तरह से उड़ते हुए देख सकते हैं और क्रिश film में आप ऋतिक रोशन को इस तरह से बड़ी-बड़ी छलांग लगाते हुए देख सकते हैं। आपको बता दें कि इस तरह के सीन्स को शूट करने के लिए विजुअल इफेक्ट्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे किसी भी उड़ने वाले सीन को शूट करने के लिए हीरो और हीरोइन को केबल से बांध दिया जाता है और हरे कलर के बैकग्राउंड में उन्हें केबल से ऊपर की तरफ खींचा मतलब उड़ाया जाता है, जिसके बाद विजुअल इफेक्ट्स की हेल्प से केबल को हाइड करके सही बैकग्राउंड लगाकर वीडियो को एडिट किया जाता है। वहीं जिस भी सीन में हीरो को बड़ी छलांग लगाते हुए दिखाना होता है तो केबल से हीरो को एक जगह से दूसरी तरफ खींचकर खड़ा कर दिया जाता है और वीडियो को विजुअल इफेक्ट्स की मदद से एडिट कर दिया जाता है। Fact number six, fire scenes. फिल्मों में बहुत से अलग अलग सीन्स को दिखाया जाता है, जिसमें से सबसे ज्यादा कॉमन सीन है फायर वाला सीन। कई बार फिल्मों में हीरोइन आग के अंदर फंसी हुई होती है और कई बार हीरो आग के बीच में से निकलकर गुंडों की पिटाई करता है। क्या आप जानते हैं कि असल में हीरो इस तरह के सीन शूट करते वक्त आग के आसपास तक नहीं होते? वेल, शौक लगा, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि अगर ऐसा नहीं है तो इस तरह आग वाले सीन्स को कैसे शूट किया जाता है, क्योंकि अगर इस तरह के सीन्स को सच में असली आग के साथ शूट किया जाएगा तो चोट लगने के 99% चांसेस होते हैं। चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल इस तरह के सीन्स को वीएफएक्स यानी विजुअल इफेक्ट्स की मदद से फिल्माया जाता है। जैसे डायरेक्टर हीरो के साथ ग्रीन कलर के बैकग्राउंड में आग वाले सीन को शूट कर लेते हैं, जिसके बाद विजुअल इफेक्ट्स की मदद से उस सीन में आग वाला बैकग्राउंड डाल दिया जाता है। Fact number seven, accident scenes. Bollywood movies अपने यूनिक एक्शन सीन्स और स्पेशली कार स्टंट के लिए बहुत मशहूर है। क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर मूवीज में कार एक्सीडेंट वाले सीन्स को कैसे शूट किया जाता होगा? एक्सीडेंट वाले सीन्स को कुछ स्टेप्स में शूट किया जाता है। पहले स्टेप में हीरो या हीरोइन भागते हुए रोड को पूरा क्रॉस कर लेता है, जिसके बाद दूसरे स्टेप में ग्रीन कलर के बैकग्राउंड के साथ हीरो या हीरोइन एक्सीडेंट हो जाने की एक्टिंग करते हैं। तीसरे स्टेप में जिस भी कार से एक्सीडेंट करवाना होता है उसे रोड पर तेजी से गुजारा जाता है। इन सभी स्टेप्स के बाद लास्ट वीएफएक्स का स्टेप आता है, जिसमें पहले के तीनों स्टेप्स को एक साथ जोड़कर एडिट कर दिया जाता है, जिसके बाद वीडियो बिल्कुल ऐसी लगती है कि एक्सीडेंट असली में हुआ था। सो हाँ जी guys, that was it for today's video. अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करना। एंड अभी आपके स्क्रीन पे जो वीडियो पॉप कर रहा है प्लीज उस पर क्लिक करो। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Until next time, peace out.